हर मुश्किल हो आसान, सबका है समाधान। नमस्कार, मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त Archana Gupta अपने ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। आप सभी का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, शुक्रगुजार हूँ आपको इतना, मुझे इतना प्यार देने के लिए। आप लोगों ने, जिन्होंने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है, उन सभी का मैं धन्यवाद करती हूँ। आप मुझे इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। हाजिर हूँ अमृत की बूंद और जादुई अक्षर लेकर। इसके साथ ही आपको राहु काल और अभिजीत मुहूर्त का समय दूंगी। जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनके लिए शुभ अंक लेकर आई। दोस्तों, हम अपने जीवन में किसी ना किसी समस्या को लेकर तनावग्रस्त होते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं, हमें कोई मार्ग नहीं दिखाई दे रहा होता है। प्राचीन ज्योतिष में जो हमको बताया जाता है उसमें हमें घंटों घंटों लंबी लंबी पूजाएं बताई जाती है, मंत्रों के जाप बताए जाते हैं, हवन इत्यादि बताए जाते हैं, दान इत्यादि बताए जाते हैं और महंगे महंगे रत्न पहनने के लिए बताए जाते हैं। और हम वो सब करके भी देख चुके होते हैं, लेकिन उनका हमें कोई रिजल्ट नहीं मिलता और हम पछतावा करते हैं कि हमने इतना धन खर्च कर दिया और हमें इसका कोई लाभ नहीं मिला और हमारा फिर ज्योतिष से विश्वास उठ जाता है। लेकिन मैं जो आपको प्रतिदिन जो अमृत की बूंद और जादुई अक्षर देती हूँ, मैं मात्र एक एक मिनट के प्रयोग हैं, जिसमें ना तो मैं आपका समय ही लेती हूँ, ना ही आपसे कोई धन खर्च कराती हूँ। ये आपकी किचन की चीज़ वस्तुओं से ही ये प्रयोग हो जाते हैं। मात्र एक एक मिनट के प्रयोग हैं, जिसमें ना तो आपको राशि देखने की आवश्यकता है, ना ही अपने जन्मांक के ग्रहों को देखने की आवश्यकता है। ये बहुत छोटे स्तर पर ये आपके दिन को शुभ बनाने के लिए आपके ग्रहों को संतुलित करने का कार्य करते हैं। तो इसलिए इनसे लाभ तो पूरा मिलता है, हानि की कोई गुंजाइश ही नहीं है। तो अगर आप अपने समस्याओं से ग्रस्त हैं, आप भी बहुत अधिक परेशानी झेल रहे हैं, तनाव झेल रहे हैं और आपको कोई मार्ग समझ में नहीं आ रहा है, तब आपको इन प्रयोगों को अवश्य करना चाहिए। आपको दो चार दिन में ही इनका जब असर आने लगेगा तब आप मेरे इन प्रयोगों को छोड़ ही नहीं पाएंगे। मैं जो आपको अमृत की बूंद और जादुई अक्षर देती हूँ वो नौ ग्रहों पर आधारित हैं। प्रतिदिन की ग्रह परिस्थितियों के आधार पर इन प्रयोगों को तैयार किया जाता है। आप किसी भी राशि के व्यक्ति हों, आपके जन्मांक में ग्रहों की कोई भी अवस्था रही हो, आप विश्व में, आप भारत में, आप किसी भी देश में रहते हो, आप किसी भी धर्म से बिलोंग करते हो, ये दस वर्ष के बच्चे से लेकर नब्बे वर्ष तक के बुजुर्ग, यानी बच्चे, महिला, पुरुष, बुजुर्ग सभी के लिए समान रूप से उपयोगी प्रभावी हैं और मात्र एक एक मिनट के प्रयोग हैं, जिसमें ना समय लगता ना ही कोई धन खर्च होता है। इन प्रयोगों को करके आप अपने जन्मांक को संतुलित कर सकते हैं, अपने दिन को लकी बना सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं और अपने जीवन में खुशियां ला सकते हैं।
प्रतिदिन जब आपको प्रयोग कराए जाते हैं तो आपके जन्मांक का एक ग्रह 0.1% उसमें संतुलित होने लगता है। अगर पीड़ित होता है तो उसकी पीड़ाएं शांत होने लगती हैं, कमज़ोर होता है तो उसमें बल आता है और मजबूत है तो उसकी शुभता और बढ़ने लगती है। इस तरह से ये प्रयोग आपको फ़ायदा पहुंचाने का कार्य करते हैं और जादुई अक्षर आपके दिन को लकी बनाता है, बेहतर बनाता है, आपके मन को खुश रखने का कार्य करता है। तो दोनों प्रयोग आपको एक साथ लंबे समय तक करने होंगे। आप जब लगातार इनको करेंगे और जब इनका आपको शुभ फल मिलने लगेगा तब आप खुद हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले तो ये प्रयोग जब आप करते हैं तो आपका मन शांत रहने लगता है, आपकी सोच पॉजिटिव होने लगती है, आपकी ऑरा क्लीन होने लगती है। ऑरा जो हमारे ऊपर, जो हमें दिखाई नहीं देता है, एक हमारे ऊपर सुरक्षा कवच, एक बाह्य आवरण होता है जो हमें आंखों से नहीं दिखाई देता है, लेकिन प्रोटेक्शन एक लेयर होती है। जब किसी की हमें टोक लगती है तो हम तुरंत बीमार पड़ जाते हैं, क्योंकि सबसे पहले वो हमारी लेयर ही प्रभावित होती है। तो आपकी ऑरा क्लीन होने लगती है, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होने लगती है, आप जल्दी से किसी बीमारी से ग्रस्त नहीं होते हैं। आपकी सोच इतनी अधिक पॉजिटिव हो जाती है कि आपको बड़ी से बड़ी समस्याओं से निकलने के लिए आपको मार्ग तुरंत मिल जाते हैं और आपको किसी भी समस्या से आप परेशान नहीं हो पाते हैं। और जिन समस्याओं से निकलने के लिए आपको मार्ग नहीं मिल रहे होते हैं उनमें आपके सामने बहुत सारे विकल्प आने लगते हैं, आपको मार्ग दिखाई देने लगते हैं। तो इसलिए इन प्रयोगों को आप स्वयं करें, अपने परिवार के सभी सदस्यों को कराएं, बच्चों को कराएं, माता-पिता को कराएं, जिससे कि घर में वातावरण सुखद हो और शांतिपूर्ण हो। 21 दिसंबर 2020 दिन सोमवार, आज का राहु काल है सुबह आठ बजकर अठारह मिनट से नौ बजकर अड़तालीस मिनट तक। इस समय आपको कोई भी शुभ और नया कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि राहु काल में किया गया कोई भी कार्य उस समय हो सकता है हमें फ़ायदा पहुंचा दे, लॉन्ग आगे चल के वो कार्य हमें नुकसान ही पहुंचाता है। इसलिए मैं आपको कहती हूं, अगर आप राहु काल का समय अवॉइड कर सकते हैं तो आपको ज़रूर करना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त का समय है ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से बारह बजकर छत्तीस मिनट तक। इस समय आप कोई भी शुभ नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। अभिजीत मुहूर्त का समय भी देने के पीछे यही मकसद है। आप कोई विशेष डील करने जा रहे हैं, कोई विशेष महत्वपूर्ण कार्य करने जा रहे हैं, इस समय आप कीजिए। इस समय किया गया हर कार्य में आपको सफलता अवश्य मिलती है। आज की अमृत की बूंद में आपको एक गिलास दूध में दो चुटकी हल्दी पाउडर, साथ में उसमें थोड़ी मिश्री मिक्स करके आप इसको नाश्ते में सेवन करें। प्रयोग पूरा हुआ। आज का जादुई अक्षर है वरुण वाला बा। इस वा शब्द को आप लेफ्ट हैंड पर रेड कलर के पेन से कहीं भी आप लिखकर छोड़ दीजिए और 24 घंटे तक इसे लिखा रहने दीजिए। दूसरे दिन आप नहाएंगे ये धुल जाएगा। मैं आपको नया शब्द दूंगी, आप उसको फिर से लिख सकते हैं।
आप इसको अपने हाथ पर नहीं लिखना चाहते हैं तो एक छोटी सी सफ़ेद कागज़ की चिट ले लीजिए, रेड कलर के पेन से लिखिए, फोल्ड करके पर्स या पॉकेट में रखिए। रात में सोते समय तकिए के नीचे रखिए, दूसरे दिन फाड़कर किसी पेड़ की जड़ में छोड़ दीजिए। प्लीज़ इसे नाली में ना बहाएं। इसके अलावा आप इसको अपनी मदर टंग यानी मातृभाषा में भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन इसका वाह ही होना चाहिए। आप मेरे ये प्रयोग कर रहे हैं, आपको कैसा अनुभव हो रहा है ये आप मुझे अपने यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। इसके साथ ही आप मेरे इस चैनल से नए जुड़े हैं या मेरे इस चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। चैनल के नीचे रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा है, आप उसे रेड कलर को प्रेस करेंगे, चैनल सब्सक्राइब होगा। साथ में घंटी के बटन खुलकर आ जाएंगे, आप उन्हें ऑल पर कर लीजिए। ऑल पर करने से मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा और आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। आप जिनका बर्थडे या मैरिज एनिवर्सरी है उनका ये वर्ष शुभ हो, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। वो सभी जिनका बर्थडे है या मैरिज एनिवर्सरी है, वो पति पत्नी या युवक युवती, जिनका भी बर्थडे 21 दिसंबर को किसी भी वर्ष में हुआ है, वो इस प्रयोग को करेंगे। एक वाइट कलर के पेपर पर रेड कलर से 3 नंबर यानी 3 का अंक लिखेंगे, साथ में उसे एक छोटी सी हल्दी की गांठ उसमें बांध कर अगर वो अपने पर्स में या पॉकेट में वर्ष भर अपने साथ रख दें, ये अंक और ये हल्दी की गांठ उन्हें वर्ष भर शुभता प्रदान करती रहेगी। आप मेरे अन्य वीडियोस देखने के लिए जो मैंने विवाह के ऊपर दिए हैं, धन के लिए दिए हैं, वेट लॉस के लिए दिए हैं, आप मेरे इस चैनल पर जाएं, मेरी प्लेलिस्ट में आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे। अपनी समस्या से संबंधित उन उपायों पर के आप शुभता प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि मैं कोई भी ऐसा उपाय आपको नहीं बताती हूँ जिसमें आपका कोई धन खर्च हो या आपका कोई समय लगे। तो आप ज़रूर देखें। मैं कल फिर मिलूंगी आपको अपनी अमृत की बूंद और जादुई अक्षर के साथ। धन्यवाद।